यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ कि करते हैं श्राम भी कहा गया कि हमें मजबूत करना है महाजन संपर्क प्यान चलाना लोगों की बीच जाना है समर्थन फॉर संपर्क तो आप चला ही रहते महा संपर्क की क्या योजना है भाजपा की ताकि जो है और लोगों जुड़ा सके अभी हमारी तीस तारीक को बैठक फिर है हर्याना के कोर गुरूप की कुल मिलागे भारतिय जनता पारटी का काम करने का एक तरीका है और उस तरीका का अब बाकी लोग भी हमारी नकल करने लगे हैं जैसे जो सब्दावली क हम परियोग करते थे बूत, सक्तिकेंद्र, जन संपर्क, संपर्क, समर्थन ये सारी जो सब्दावली है उसका नकल कॉंग्रेस के लोग भी करने लगे हैं और भी कई पार्टियां हमारी कार्यपद्दती की नकल करने लगी है अच्छी बात है इसका मतलब यह है कि हमारी जो कारिय पत्दती है वह विज्ञानिक है और सभी जो राजनीती में काम करने वाले लोग है हमारे पीछे चलने का प्रियास कर रहे हैं यह एक अच्छी बात है इक बात ओर सर कि अभी शिक्षाई भाग ने एक निरदेश जारी किया है जिसमें यह कहा है कि कि सभी जो अधिकारी हैं जो करमचारी अपनी संपत्ति का ब्योरा दे ताकि पारदशी सिस्टम चल चके और इसके लाबा आइस को भी कहा गया था कि वह भी दे तो दरसल क्या सभी से मांगा जा रहा है और क्या ने दिशानरदेश नहीं दिए गए हम जो राजनितिक लोग है हम जो विधायक हैं हम जो सांसद हमारे हैं वो तो साल के सुरू में ही हमने अपना ब्योरा अपने माने मुख्यमंतरी को दे दिया था अब अब सुरू से भी मांगा जा रहा है ऑफिसर से भी शायद मांगा जा रहा है परेटन की दृष्टी से सर आपने बड़ अच्छे प जगे अभी तक छूट गई हैं जिनके उपर बहुत युद्धस्तर पर काम होना चाहिए था जैसे मादोगड का किला है जैसे महेंदरगड का किला है जैसे ढोसी परवत है चवन रिष्टी का ये आश्रम है सुमवती अमावश्या को पानी अपने आप वहां उपर आ जाता है ऐसे सरदा के रहे परेटन के केंद्र हैं जिन पर बहुत पहले काम होना चाहिए था परंतु हम युद्धस्तर पर इन पर काम कर रहे हैं तो यह थे शिक्षा मंत्री जी रामद्लास शर्मा साब तो पर कहने थे कि सरकार की कोशिश है कि परेटन को इसकदर बढ़ावा द चंडिगर